नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूँ आरजे संजू आपके साथ। तो मित्रों, आज मैं आप सभी को कैलाश मानसरोवर की यात्रा पे लिए चलती हूँ, जो बाबा भोलेनाथ की नगरी या भोलेनाथ का निवास स्थान है। बाबा भोलेनाथ ऐसे ही हैं, उनके दरबार में छोटे बड़े का कोई भेदभाव नहीं, कौन बलशाली है, कौन कमज़ोर है, उसका भी कोई महत्व नहीं। तभी तो एक ही घाट पर शेर, मूसक, सर्प, बिच्छू एक ही घाट पे विराजते हैं, एक ही घाट पे वास करते हैं और किसी को किसी से कोई लड़ाई झगड़ा नहीं। हम मनुष्य छोटे बड़े का जहाँ भेद रखते हैं, बड़े छोटे, अमीर गरीब, लड़ाई झगड़ा, वहीं बाबा भोलेनाथ की नगरी में सभी बराबर हैं। इसलिए तो कहा जाता है कि सब धामों से बढ़कर है कैलाश धाम, जहाँ कोई न राजा है न कोई रंक है, यहाँ सभी बराबर हैं। तो दोस्तों, चलिए मैं कैलाश मानसरोवर के बारे में कुछ यहाँ के इतिहास, यहाँ की और भी जानकारियाँ देना चाहती हूँ तथा इसकी महत्ता पे कि हमारे धर्म ग्रंथ में कैलाश मानसरोवर का क्या स्थान है, क्या महत्व है। हमारे धर्म ग्रंथ में कैलाश मानसरोवर का बहुत ही महत्वपूर्ण, कैलाश मानसरोवर सरोवर का महत्वपूर्ण स्थान है। और क्यों न हो, यहाँ बाबा भोलेनाथ विराजमान करते हैं, जिन्होंने जगत कल्याण हेतु विष का पान कर लिया था, इसीलिए तो उन्हें नीलकंठ कहते हैं हम। तो चलिए, मैं अब आपका, आपको और इंतज़ार नहीं करवाऊंगी और मैं सीधे आपको कैलाश मानसरोवर लिए चलती हूँ। अपने मन की आंखों को खोल कर रखें और कैलाश मानसरोवर की यात्रा का आनंद लें। सनातन धर्म में, सनातन धर्म के मानने वाले लोग अपने जीवन काल में एक बार कैलाश मानसरोवर की यात्रा करके अपने आप को धन्य बनाना चाहते हैं, क्योंकि कैलाश मानसरोवर एक ऐसा जगह है जहां जाने के लिए हमें अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। और कहते हैं ना कि कोई भी काम, कोई भी लक्ष्य आसानी से प्राप्त नहीं होता है। चाहे ईश्वर, ईश्वर को पाने के लिए भी हमें बहुत संघर्ष करना पड़ता है, बहुत सारी कठिनाइयों को सामना करके ही हम अपने परम पिता परमेश्वर, अपने भगवान, अपने ईश्वर के समीप पहुंच सकते हैं।
वैसे ही हमारे केवल सनातन ही नहीं, सारे हिंदू, उनका जीवन में एक सपना होता है कि एक बार कैलाश मानसरोवर की यात्रा करें। और क्यों न हो इसी कैलाश मानसरोवर में हमारे प्रिय भगवान भोलेनाथ जो विराजमान हैं, जिनके ऊपर स्वर्ग और नीचे मृत्यु लोक है। आप कैलाश मानसरोवर जाइएगा तो लगेगा कि सफ़ेद एक तरफ सफ़ेद बर्फीली चोटियाँ, बादल जो है वो मानसर, वो जो कैलाश पर्वत के चरण को छूने के लिए आतुर रहते हैं। नीचे मृत्यु लोक है, ऊपर स्वर्ग लोक। क्या अद्भुत अलौकिक दृश्य होता होगा वहाँ का। वैसे मैं कैलाश मानसरोवर की यात्रा नहीं की, लेकिन मैं कैलाश मानसरोवर के जो यात्री हैं, जो अनुभव बताते हैं, उन सबों को बातें सुनकर लगता है कि काश मैं भी एक बार जा पाती कैलाश मानसरोवर। कैलाश मानसरोवर के ऊपर स्वर्ग है तो नीचे मृत्यु लोक, यानी कि एक और जीवन एक और मृत्यु, जीवन और मृत्यु के बीच की जो संगम स्थली है वही है कैलाश मानसरोवर। तभी तो कैलाश मानसरोवर इसकी परिधि है बावन किलोमीटर। मानसरोवर पहाड़ों से घिरी 300 वर्ग फीट किलोमीटर में फैली मीठी पानी की, मीठे पानी की झील है, जिसे पुराणों में क्षीर सागर के नाम से जाना जाता है। इतनी शुद्ध पानी है, कहा जाता है कि एक कहावत है ना, आपने कबीर की दोहा सुनी होगी कि <clears throat> भूल रही हूँ मैं उस दोहे को। कैलाश मानसरोवर में हंस रहते हैं जो वो मोती चुगते हैं। कैलाश मानसरोवर इतनी शुद्ध है, इतनी स्वच्छ है कि अगर आप कैलाश मानसरोवर में जो झील है, इस मानसरोवर के झील के पास जाएंगे तो आपको झील की तल दिखलाई पड़ेगी, झील की तलहटी दिखलाई पड़ेगी। धरती की एक ओर उत्तरी ध्रुव है तो दूसरी ओर दक्षिणी ध्रुव, दोनों के बीचों बीच स्थित है हिमालय। हिमालय का केंद्र है कैलाश पर्वत। वैज्ञानिकों के अनुसार यह धरती का केंद्र है, जिसे एक्सिस मुंडी भी कहा जाता है। एक्सिस मुंडी अर्थात दुनिया की नाभि या आकाशीय ध्रुव और भौगोलिक ध्रुव का केंद्र। यह आकाश और पृथ्वी के बीच का एक संबंध बिंदु है, जहाँ दसों दिशाएं मिल जाती हैं। यहाँ अलौकिक शक्ति का वास है, यहाँ अलौकिक शक्ति का प्रभाव होता है, जिसे वहाँ जाने वाले लोग महसूस करते हैं, जिसमें तपस्वी आज भी आध्यात्मिक गुरुओं के साथ टेलीपैथिक संपर्क करते हैं। कैलाश पर्वत दुनिया के चार मुख्य धर्मों का केंद्र है, जैसे हिंदू धर्म, जैन धर्म, बौद्ध धर्म और सिख धर्म का केंद्र है। कैलाश पर्वत एक विशालकाय पिरामिड है। कैलाश पर्वत पर चढ़ना निषिद्ध है। दावा किया जाता है कि आज तक कोई भी व्यक्ति कैलाश पर्वत के शिखर पर नहीं पहुँच पाया है। जब जब किसी ने कैलाश पर्वत पर चढ़ाई करने की कोशिश की तो वो नाकाम ही रहा। और कुछ ऐसी अद्भुत घटनाएँ घटी कि चढ़ाई करना संभव नहीं था, आक्रमण करना संभव नहीं था। पश्चिम देशों ने भरसक प्रयास किए, लेकिन सभी नाकाम रहे। पर्वत पर्वत के ऊपर चढ़ने पर दिशा भ्रम होने लगता है, भ्रम होने लगता है। यहाँ पे दिक सूचक मापी कंपास भी काम नहीं करते। कैलाश पर्वत या उसके आसपास, अगर कोई कैलाश पर्वत या उसके आसपास चला जाए तो उसके नाखून और बाल जल्दी बढ़ने लगते हैं। वह जगह बहुत ही ज़्यादा रेडियो एक्टिव है। यहाँ दो सरोवर मुख्य रूप से पाए जाते हैं। पहला मानसरोवर, जो दुनिया की शुद्ध पानी का उच्चतम झीलों में से एक है, जिसका आकार सूर्य के समान है। दूसरा राक्षस नामक झील, जो दुनिया की खारे पानी की उच्चतम झीलों में से एक है और जिसका आकार चंद्र के समान है। ये दोनों झीलें सौर और चंद्र बल को प्रदर्शित करते हैं, जिसका संबंध सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जा से है। कैलाश पर्वत की चार दिशाओं में चार दिशाओं से चार नदियों का उद्गम हुआ है। ब्रह्मपुत्र, सिंधु, सतलज एवं करनाली। यहाँ आपको निरंतर एक आवाज़ सुनाई देगी, जिसे जैसे कि कहीं आसपास में एरोप्लेन उड़ रहा हो, लेकिन ध्यान से सुनने से यह आवाज़ डमरू या ओम की ध्वनि जैसी प्रतीत होती है। वैज्ञानिकों का कहते हैं कि हो सकता है कि यह आवाज़ बर्फ के पिघलने की हो। यह भी हो सकता है कि प्रकाश और ध्वनि के बीच की इस तरह के समागम समागम का होता है, लेकिन ओम की आवाज़ सुनाई देती है। दावा किया जाता है कि कई बार कैलाश पर्वत पर सात तरह की लाइटें आसमान में चमकती हुई दिखाई पड़ी है। नासा के वैज्ञानिकों का मानना है कि हो सकता है कि ऐसा यहाँ चुंबकीय बल है, बल के कारण ऐसा होता हो। यहाँ का चुंबकीय बल आसमान से मिलकर कई बार कई बार इस तरह के चीज़ों का निर्माण कर सकता है। वैसे कैलाश मानसरोवर के सरोवर के पीछे जो भी कहानी हो, लेकिन इसमें से किसी को कोई शक नहीं कि यह स्थान बेवत बेहद पावन, शांत और शक्ति देने वाली है। धर्म चाहे जो भी हो, सच ही तो है, यह जगह खुद ब खुद सिर्फ श्रद्धा से सिर झुकाता है।
जिस इस आलेख को आचार्य अनिल वत्स जी ने लिखा है। और इसी के साथ मैं संजू शरण विदा लेती हूँ और मैं सभी से कहना चाहूँगी कि जल बचाएँ, बच्चों को सिखाएँ, पेड़ बचाएँ, धरती को पेड़ लगाएँ, धरती को बचाएँ।